आप सभी को सब परिवार दीवाली की हार्दिक सुपकामने आपके जीवन को दीपावली का दिपोत्सव, सुक, समुरुद्धी, सोहार्द, शान्ती तथा अपार खुशियों की रोष्णी से जगमक करें गुरुपया सब्सक्राइब कीजिये हमारे चैनल को तथा यह घंटी पर क्लिक अवश्य करें नया ग्यानवर्धक वीडियो सरप्रथम देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं विनोत पांडे आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल पर दीवाली का पर्व सनातन हिंदु धर्म का सरवाथिक पवित्र तथा प्रसित्ध त्योहार है तथा इस त्योहार को दीपावली, लक्ष्मी पुजा, अमावश्या लक्ष्मी पुजा, कैदार गोरी ब्रत, चौपड़ा पुजा, शार्दा पुजा, बंगाल की काली लक्ष्मी गणेश पुजा, तथा दीवाली पुजा के नाम से जाना जाता है। दीवाली का त्योहार कार्दिक मास के कृष्ण पक्स की अमावश्या तिथी को मनाया जाता है। जीवन को अंधकार से प्रकास की और गतिमान बनाने वाला यह पर्व संपुर्ण भारत वर् तथा पवित्र करने से किया जाता है। क्योंकि दीवाली के दिवस सुब मुर्त में माता लक्ष्मी जी की विधिपुर्वक पूजा की जाती है। तथा मा लक्ष्मी जी वही निवास करती हैं जहां स्वच्छता होती है। दीपावली के सुब दिवस भगवान श्री गण स्रि महालक्षमी पूजन हे तुशुफ समय प्रदोस काल से प्रारंभ होकर अर्धर आत्री तक व्याप्त रहने वाली अमावस्य तिथी को श्रेष्ट माना गया है अतह प्रदोस काल mejorar लक्षमी पूजा के लिए सर्व श्रेष्ट है अतह प्रदोस के समय व्याप्त पुरुन अमावश्यति थी दीवाली की पूजा के लिए विशेश महत्व पुरुन होती है अतह हम आपको बताएंगे दीवाली की पूजा करने के लिए अत्यन्त सुग मूर्थ इस वर्ष कार्तिक मास के कृष्ण पक्स की अमावश्यति थी चार नवंबर गुरुवार की प्रातः 6 बच कर 3 मिट से प्रारंब होकर 5 नवंबर शुकरवार की प्रातः 2 बच कर 44 मिट तक व्याप्त रहेगी अतह इस वर्ष 2021 में दीवाली पुजा का त्योहार 4 नवंबर गुरुवार के दिन मनाय जाएगा इस वर्ष दीवाली की पुजा का सुब मूर्थ 4 नवंबर गुरुवार की सायं 6 बच कर 26 मिट से रातरी 8 बच कर 21 मिट तक का रहेगा इस दीवस दीवाली नरक चतुरदर्शी तमिल दीपावली दीवाली स्नान लक्ष्मी पुजा कैदार गोरी ब्रत चोपड़ा पुजा दीवाली देव पुजा सारदा पुजा तथा काली पुजा की जाएगी हमारे द्वारा बताये गए इस प्रदोस काल तथा स्थिर लगन के सम्मिलित सुब मोरत में पुजा करने से धन तथा स्वास्त का लाब होता है तथा व्यक्ति के वैपार में तथा आय में अति बृद्धी होती है ऐसा माना जाता है कि यदि स्थीर लगन के दोरान लक्ष्मी पूजा की जाए तो मा लक्ष्मी जी घर में सदा के लिए वास करते हैं अतह लक्ष्मी पूजा के लिए यह एक सबसे उप्यूक्त समय होता है दीपावली के दिवस अन्य सूप समय इस प्रकार रहेंगे भारत के अन्य प्रमुक शहरों में दीपावली पर लक्ष्मी पूजन का सुब मुर्थ कुछ इस प्रकार से होगा दोस्तो हमारा आप से निवेदन है कि यह जानकारी आप वाट्सअप या फेस्बुक जैसे सोशल मीडिया के माध्यम से अधिक स्याधिक शेयर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा मनोबल बढ़ाएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आशा करता हूँ हमारे द्वारा दी गई चानकारी आपको अच्छी लगी होगी यदि आपका कोई सुजाओ या प्रस्न है तो कमेंट बॉक्स में लिख कर हमें सुचित करें भगवान आपको सफल बने तथा उजोल भविश्य प्रदान करें धन्यवाद